देखिए आपके साब में कोशन्स आ रहे हैं आप इनके जरीया उटी के रहे हैं और रिवर्स करेंगे राम इस ब्रदर और शाम ही शाम शाम से बड़ा बताना है माइ ग्रेंड फादर इस बेंबर ओफ आव डाइनस्थी वाइ फ्रेंड इस राम बहुत आर्कलिक्स क्लिक्स आ वनव रहे हैं सेह कर्वी को बोलें के कली हमें यहां पर एल्डर एल्डेस्ट ओल्डर और अइस्ट का यूज़ करना है कैसे भी माचीत करते हैं और एक कुशन और कि 6 पॉइंट चार चाह चीज़ों को चार चीज़ों को यूज़ करना है आपकर कि first भी क्या आएगा second भी क्या आएगा third भी क्या आएगा और क्यों आएगा that is very very important with grammar concept grammar base के साथ हमें उच से analyze करना है राम शाम का भाई है और वो शाम से बड़ा है मेरे दादा जी हमारे भंश में हमारे कुल में सबसे बड़े है मेरा जो दोस्त है वो राम से बड़ा है दोनों सैकर भी है और सरपंच इजिना और कॉमोनियस विलेज हमारे गाउं में वो सबसे बड़े है जो हमारा सरपज है वो भी सबसे बड़ा 98 years old age है उसकी ताजबैल भारत में सबसे पुराना इसमारे के monument है और ताजबैल हवावेल से पुराना है यानि आपको चार पोइट भी लेंगे चारों में से अबें भढ़ना है और elder कब आएगा older कब आएगा या दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है दोनों equal है क्या आप में से बता सकता ये eldest और oldest में क्या फरगी यही कहली है आज की आज की पहली कहारी जाती है हमारी चार एग्जेक्टिव को जिसका नाम है elder जिसका दूसरा नाम है जिसका तीसरा नाम है the oldest या older ओके आपकी क्वेरी का जवाब देते हैं अभी आप लिगा कि आप बड़े को बोलते हैं तो ये बता ही फिर oldest को क्या बोलेगे मैंने आपका रिफरेंस पूछा है आपने कहते हैं elder बड़े को कहते हैं बात तो सही है तो oldest भी बड़े को ही कहते है online friends का जो क्वेरी आ रही है आपकी वह आप कहरें कि eldest बड़े को कहते है elder काई खुद से बड़ा बोलते हैं ठीक है तो older भी बड़ा ही होगा older भी बड़ा ही होगा CDC कहानी है पिर क्या निफेंस है इन में किसको कहते हैं बड़े को बड़े और बुड़े में क्या फरक हुआ बहुत अच्छी कानी है इसलिए तो लोग कहते हैं सेलेक्शन क्यों नहीं होता इसले नहीं होता है देखो बहुत चोटी पॉइंट है काफी six class win point को देखा तो होगा पड़ा भी होगा लेकिन आज में डिफ्रेंस देखो कितना बड़िया है पहला खुश है ना आपका रामिस ब्रदर और शाम राम शाम का भाई है मैं यहां पर एक बार बढ़ता हूँ elder two इसमें दो कानीया चलेगी बहुत इसा ग्राफ अच्छा बनेगा elder two मैं शाम से बड़ा है मैं यहां पर मैं चाहू तो भी आपर मैं older नहीं बर सकता क्योंकि grammar के कुछ प्रतिमत है क्या प्रतिमत है अभी बात करते हैं elder के साथ two आएगा और older के साथ then आएगा बहुत बड़ा description लेके चल रही है grammar अभी आता है दो वही कहानी आ रही है वही कहानी लिसकस कर रहे है कि क्या कहता है दूसरा लिखा my grandfather is member of our dynasty मेरे दादा जी हमारे परिवार में सबसे बड़े हैं उनकी जोगे 98 उनसे बड़ा कोई नहीं है नहीं नहीं यहां पर grammar का ע cliffs करते हुए दा-यल्νεस लिख दिया मैंने grammar की इज़त करते हुए यहाँ पर दा-यल्νεस लिख दिया grammar इज़त चाहती है पूरा आपका respect चाहती है मैंने हिए यहां पर दा-यल्नस लिख दिया sentence ही हो गया first sentence ही हो गया second my friend is Ram यहां तोे यहां त्हुले रहा है हमारा जो लंबा चोड़ा गांड है उसमें सर्पल सहब है वह सबसे बड़े हैं उनकी और की अजिए सबसे बड़े हैं हमारी जो सरपल साब है वो अवारी गाविष सबसे बड़े है अगरी रेखो एल्डर टूपी गई दा एल्डेस्ट के पास गई ओडर दैज गई दा ओल्डेस्ट गई ताज मैली मॉनुमेर्टि डिया ताज मैल सबसे पुराना इस मारक है इस भारत में दा ओल्डेस्ट और जा ताज मैली सबसे पुराना है तो यहाँ पर लिखेंगे अल्डर दैन अब आज की कहारी शुरू होती है अब अब देबेस बनाया कुशन्स के जरीए कुशन्स में क्वेरी पैदा होती है और क्वेरी से फिर आंसर आता है तो बहुत मज़ा आता है रिवस्ट भी जब गारी चलती है तो बहुत चलता है उटे चलने ज़्यदा फायदा होता है सीधे चलने से पहले query पैदा की किसे ने सोचा elder to आया कोई सोचा oldest आया किसे ने कुछ सोचा सोचा तो query पैदा हुई एक ground पैदा हुआ अब उस ground पे game खेलते हैं आज के in points का राम इस brother of sham राम शाम का भाई है he is elder to sham वो शाम से बड़ा है यदि किसी भी blood relation में रक्त संब्द में किसी को छोटा बड़ा बताना हो तो वापर elder का प्रियोग करेंगे तू के साथ भाई है चाचा बतीजा है blood relation है same clan है same dynasty है same mansh है तो आप elder to का प्रियोग करेंगे रक्त संब्द में पहली बात my grandfather is the eldest member of our dynasty मेरे दादा जी दादा जी मेरे रक्त संब्द में है blood relation में है तो blood relation में जब किसी को सबसे बड़ा बताना हो blood relation में जब किसी को सबसे बड़ा बताना हो तो the eldest का प्रियोग करेंगे क्योंकि दादा जी मेरे blood relation में है मेरे दादा है अब एक ही रक्त संब्द में है डाइनस्टी हमारा वंश है, हमारा क्लान है आपने अल्डेस को यूज़ किया बहुत अच्छे से समझना है माइ फ्रेंड इस ओल्डर ने नाम मेरा जो फ्रेंड है वो राम से बड़ा है बहुत हार कलीग बता दिया ब्लड रिलेशन नहीं है रक्त समझ नहीं है सेकर भी है ओल्डर दैन आ गया ओल्डर दैन और एल्डर टू ये अंतर भी बहुत भारी पड़ता है एल्डर भी आपकी comparative degree है लेकिन उसे टू पसंद नहीं है साथ वरह से लूगा भी आने वाले समय में आने वाले क्लासे में जागरती शर्मा की पैपसी जो अपने साथ comparison करते वक्त भी दैन को प्रियोग नहीं करती है तो जागरती शर्मा की पैपसी का पहला एक जो वर्ड है एक जो कलाकार है वो एल्डर टू है बाकी छे भी बाकी है ओल्डर दैन लेगा क्योंकि ओल्डर एक कमपेरिटिव डिग्री है तो कमपेरिटिव डिग्री इस साथ वर्ड को छोड़ कर दैन को यूज़ करती है साथ वर्ड के exception है अपोवाद है फिर आया आपका point नमबर चार हमारी जो सर्पन साहब है वो सबसे बड़े है oldest person लगा दो तो भी ठीक है सबसे बड़े person है सबसे बड़े व्यक्ति है person लगा दो के तो ज़्याद अच्छा लगेगा सबसे बड़े व्यक्ति है कहां हमारे लबे चोड़े गावे क्यों ओधा oldest यूज़ किया क्योंकि सर्पन्स आप से मेरा कोई blood relation नहीं है सर्पन्स आप मेरे ताउ जी, चाचा जी, मेरे दादा जी वगरा कुछ नहीं है सर्पन्स है, वो कोई और person है, कोई और class है, कोई और surname है और मेरे दादा जी थे, वो मेरे surname से या मैं उनकी surname से हूँ तो वहाँ पर आपका second में the eldest आया और fourth में आपका the oldest आया क्योंकि सर्पन साब से आपका कोई लेना देना नहीं है ताज मेली the oldest monument इडिडिया आपने का जबस तो इमारतों के लिए भी आपको सबसे प्राचीन बताना हो आपको सबसे छोटा बड़ा बताना हो तो आप older और oldest का प्रियोग करेंगे यानि elder और elder सिर्फ व्यक्तियों के लिए आएगा सिर्फ व्यक्तियों के लिए आएगा older और oldest का प्रियोग व्यक्तियों के अलावा इमारतों में बस्तों में जानवरों में किसी में भी हो सकता है कोई रुकेगा नहीं ताज मेल सबसे प्राचीन इमारत है सबसे प्राचीन इसमारत है भारत में और ताज मेल इस ओल्डर ने दा हवा मेल और ताज मेल हवा मेल से पुराना है तो आपकी समरी जाती है एलनर और दा एलनर सिर्व होता है आपका इसमें बस्तों और इमार्तों बे और वो होता है आपका इसके अलावा जिसे कहते हैं बस्तों और इमार्तों बेसका प्रियोग होगा और वो होगा आपका व्यक्तियों के अलावा बस्तों और इमार्तों बे एल्डर के साथ टू आएगा ओल्डर के साथ देन आएगा एल्डर और अल्ड्रे से ज़ादा कुछ भी आ गया भी बाजचीत करते हैं ओल्डर के साथ देन आएगा और ओल्डे से साथ दे आएगा यह तीन वेक्तियों में सबसे बड़ा बतायेगा लेकिंद दोस्ते योड़े वा भाई नहीं है वो तीनों वो तीनों दोस्त हैं, वो तीनों सेयात्री हैं, वो तीनों सेकर्वी हैं, वो भाई नहीं हैं, यहाँ पर आने के लिए भाई होना ज़रूरी है, कम से कम तीन भाई हैं, तो दा एल्डेस्ट, और कम से कम तीन दोस्त हैं, तो दा ओल्डेस्ट, किलियर कारी, आई यह कारी वो क नाम बेगे तो जिस घर में हमने एंट्री बारी वहावर हमें चार लोगों से मुलाकात हुई पहले का नाम है एल्डर दूसरे का नाम है दा एल्डेस्ट सूपर लेट्व डिग्री हमेशा 99% किसेज में दै लेती है जो आगे बात करेंगे तीस राहे ओल्डर के साथ दैन लि لة काहणिया एक बार explain elder का प्रियोग elder का प्रियोग दो लोगोंए होगा दो लोगोंए तुनना के लिए होगा यदि छोटा बड़ा बतारे हैं तुनना के लिए होगा अल्डर का प्रियोग, एल्डर का प्रियोग तुलना के लिए होगा बगर रक्त संब्ध में इस इंपोर्टेड लाइन, बगर रक्त संब्ध में यारी ब्लड रिलेशन में रक्त संब्ध में ही होगा, प्रियोग होगा और elder के सार्थ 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 wein to आएगा इसको भी लिखेड़ना यहां पर यह formula बड़ेगा जागरती शर्मा की Pepsi जो आगे आरा है जागरती शर्मा की Pepsi का यह पहला word है जो elder 2 लेता है आप से यह अपर दैन वरवारी की कोशिश करेगा का प्रियोग, इसका प्रियोग, रक्त संब्ध में, यह रक्त संब्ध इंपोर्टेंड वर्ड है, रक्त संब्ध में, ब्लाड इलेशन में, रक्त संब्ध में, कम से कम, कम से कम, सबसे बड़ा बताने के लिए होगा सबसे बड़ा बताने के लिए होगा तीन भाई हैं बोले सबसे बड़ा कोड है ना एल्डेस्ट को बुलाओगे आप तीन मित्र हैं सबसे बड़ा कोड है ना ओल्डेस्ट को बुलाओगे आप सेधी सी गाड़ी है रूम में को रहें? तीन दोस्ते हैं क्या? दो दोस्ते हैं, तीन दोस्ते हैं भी गोर थोड़ा एक्स्पेन करता हूँ वैं, ग्राफ के जरीए, गया, पॉल्डर को बुलाओ, पॉल्डर, दैन बोलेंगे आप, पॉल्डर दैन, इसका प्रियोख, रक्त स संब्ध के अलावा except of blood relation रक्त संब्ध के अलावा रक्त संब्ध के अलावा तुलना के लिए होगा कि छोटा कोड है बड़ा कोड है ओल्डर देन बोलते ही बना भाई नहीं हो तुलना के लिए होगा older than पूरा बोलों के older से काम भी चलेगा older than इसका प्रियोग इसका प्रियोग रक्त संब्ध के अलावा होगा this is used for the you can say comparison except for blood relation blood relation नहीं होना चीए वो अभाहि नहीं होगे वो होगे कम से कब दो से आत्री पडो से कुछ भी एक्स वाई जै और दै ओल्डेस्ट का प्रियोग दै ओल्डेस्ट का प्रियोग दै ओल्डेस्ट का प्रियोग रक्त संबंद के अलावा रक्त संबंद के अलावा रक्त संबंद के अलावा सबसे बड़ा बताने के लिए होगा सबसे बड़ा बताने के लिए बताने के लिए होगा समरी कर दी हमने रूल की एक्साम्बल के लिए होगा रक्त संबन बताने के लिए होगा और इस दोनरों का यूज और ना ओलनेस का प्रियोग व्यक्तियों के अलावा क्रेंटियों के अलावा बस्तूर बस्तूर और इमार्तू या कोई भी चीज जानवरों कुछी विर मार्तों के लिए लिए होगा है कि एक बाल फिर गरोव है प्रेक्जाम्मल समस्ते हैं और प्रेक्टिकल बहें तब तो लिग ली हैं में practical way ayleder the eldest older than आख बहीं आपको एक्जेक्टीं कर गाण में अगळी वकार में प्रभीश की आप ने पहली वकार में थे each every either neither दूसरे मकार में थे little a little the little तीसरे वकार में चार भाई चार दोस्ट elder the eldest older the and the oldest a black space high और sentence के ज़री ये पता चलेगी 2टोंवाइई है या blood relation है किसी भी प्रकार तो elder two का प्रियोग करेगी में ब्रबलेंदे तीन लोगों में यदिह किसी भी प्रकार पता चल जाएगा मेरे दादा जी है मेरे ताउ जी है मेरे चाचा जी है कम से कम तीन लोगों में superlative degree काम करती है ज्यादा से ज्यादा पुरी दुरिया हो सकती है the illness रक्त संबद में दोई आएंगे elder और illness का प्रियोग केवल व्यक्तियों में होगा केवल इंसानों में होगा और किसे में प्रियोग नहीं होगा फिर आता है older than older than का प्रियोग रक्त संबद के अलावा होगा यारी blood relation नहीं है blood relation नहीं है और the oldest का प्रियोग तीर दोस्तों में तीर सहेलियों में तीर सहेकर्वियों में तीर पडोसियों में तीर सहयात्रियों में सहेपाटियों में सबसे बड़ा बताने के लिए होगा तीर बहने हैं उनमें सबसे बड़ा बताना है तो दा ओल्डेस्ट को बनाएंगे तीर सहेलिया हैं उनमें सबसे बड़ा बताएंगे तो दा ओल्डेस्ट आएगा दो दोस्त हैं तो ओल्डर देन आएगा दो भाई है तो elder two आएगा older than का प्रियोग और the oldest का प्रियोग व्यक्तियों के अलावा वस्तों में और इमारतों के लिए होगा आपके पास दो मोबाईल है मैंने आप से पूछा कौन सा मोबाईल पुराना है तो आपने बोला oppo mobile is older than vivo mobile फिर आपने एक मोबाईल हो ले आए मैंने का आप सबसे पूराना कौन है तो आपने बोला oppo mobile is the oldest this oppo mobile is the oldest mobile in my home yes लाज पे लिखा है older than और the oldest का प्रियोग व्यक्तियों के अलावा व्यक्तियों के अलावा वस्तों और इमारतों के लिए होगा व्यक्तियों के अलावा वस्तों और इमारतों के लिए होगा older than का प्रियोग आपकी कॉलोनी में दो मकान है H1 और S2 इन में सबसे पुराना कौन है H1 है तो house number H1 is older than house 2 एक मकान और खैस दो तीर अब सबसे पुराना कौन है ये वाला तो आप बोलोगे house number 1 in the oldest house in our locality in our colony छीक है house number 1 में आपके दादा जी रहते है आप अपने दादा जी की बात करे हो कि मेरे दादा जी सबसे बड़े है my grandfather in the oldest member in our house in our family in our कुछ भी जो आप clan डाइनेस्टी यूज़ करें इस house number में आपके जो है दूसरे दादा जी रहते हैं छोटे दादा जी तो ये इसे बड़े है अब आएगा the oldest क्योंकि अब ये जो आपका the oldest आएगा लेगरी अंकल जी है ये इसे को blood relation दी है हमारा तो इनकी बात करेंगे तो the oldest आएगा कि ये जो अंकल जी है ना अंकल जी उसे बड़े हैं तो older than तो इन दोनों में कोई blood relation नहीं है हाँ दादा जी छोटे ताउजी है तो elder two दादा जी सबसे बड़े हैं तो the eldest ये अंकल जी सबसे बड़े हैं तो the oldest अंकल जी दादा जी से बड़े हैं तो older than और मकानों की तुलना में ये मकान इस से पुराना है तो older than और सबते पुराना है तुल्दा उल्डर से कहानी के लिए एक बार कहानी को फिल्ट कर लो दिमाग में आपको चार परसन मिले आप चार लोग मिले छा भिरते चार लोग मिले elder two ऐसे भोले गया ऐसे दिए elder एंपने नाराज हो जाती है इनको एक साथ दो व्यक्तियों में बुस दो व्यक्तियों में एकिए प्रतिमाद रक्त संबhas और बहुत सबबसक्ट पर रक्त संबत जॉर्टमएं notice बनाने आपको elder two तुल्ना के लिए, तुल्ना दोई वेक्चिव भी होती है, तीर में तुल्ना होती रही है, रक्त संबद में, the eldest, the eldest, plus, सबसे बड़ा, सबसे बड़ा, कम से कम तीर, कम से कम यह भी लिखना पड़ेगा, कम से कम तीर, प्र doubles रक्तसंबन प्रतिमत पुराना हमारा जारी है रक्तसंबण Eldest और Elder 2 की कहानी खत्ब व्यक्तिável वे किये प्रतिमत सदिये सिर्फ इंसानों में लागू होगा और कहीं लागू रोगा, तीसरा मिलावे older than older than older के साथ than आएगा प्लस कर दीजिए तुलना दो व्यक्तियों में प्रतिमद इपोच करिए रक्त संबंद के अलावा तो समझ में आ गया दोस्त हैं सहेलिया हैं बैच बेट हैं लेकि बहले तो नहीं है भाई तो नहीं है चाचाताओ तो नहीं है फिर आया आपका द ओल्डेस आपने का सबसे बड़ा है सबसे बड़ा कम से कम प्रतिति कम से कम 3 व्यक्ति जाना पूरी दुरिया हो सकती या तीन जार हो सकते है तीन लाफ हो सकते है उसे क्या फरक पड़ता है प्लास वही एक प्रतिवाद रक्त संभन्द के अलावा रक्त संभन्द के अलावा ब्लाड एक्सेप्ट फोर ब्लाड रिलेशान रक्त संभन्द के अलावा older than and the oldest can be used in two persons and except for blood relation or the oldest can be used at least three percent except for blood relation और एक पॉइंट इसका जो है लास्ट पॉइंट इन दोनों का यूज इन दोनों का यूज दोनों का यूज ब्यक्ति के अलावा किसी में भी हो सकता है इन दोनों का older than और दे ओल्डेस्ट सुपर्लेटी डिग्री 99% दे लेगी एक परसेंट नहीं लेगी वो काहने लेगी अभी आगे की काहनी है दा ओल्डेस्ट का प्रियोग व्यक्तियो के अलावा व्यक्तियो के अलावा यूज वस्तो जानवर किसी में भी हो सकता है यूज वस्तू जानवर पे होता है ये आज की काहनी की सबरी आज की काहनी का mathematical graph आज की काहनी का mathematical expression कुछ नहीं करना है सिर्वे काहनी आद रखनी बागी काहनी आपके mind में elder के साथ two आएगा तुलना दो व्यक्तियों में ये दो व्यक्ति भाई होने चाहिए ये दो व्यक्ति चाचा ताओ होने चाहिए चाचा बती जाओने चाहिए कोई भी blood relation होना चाहिए सेवी खांदान में elder two रक्त संब्द होना चाहिए दूसरा है दा एल्डेस सबसे बड़ा कम से कम तीद रक्त संब्द होना चाहिए मेरे ये ख्रणदार ये तीन लोग है और मुझे बताना कि मेरे ताओ जी सबसे बड़े है तो माई ताओ जी is the eldest member in our family नहीं मेरे चाचा जी सबसे बड़े है the eldest member in our family नहीं तीर पशलूसी hmm आ गए अब बताने बटाने ये अंकल जी सबसे बड़े है तो रामलाल अंकल is the oldest person in this group, in this village, in this locality, in this house, XYZ जो भी है लेकि नामलाल जी शामलाल जी से बड़े है रामलाल is older than शामलाल जी दोनों आपस में भाई कभी रही है sentence साफ-साफ कह रहा है आपको और रामलाल जी is elder to शामलाल जी indirectly sentence कहेंगे, अब blood relation में cover हो रहा है आपका sentence elder के साथ two आएगा, older के साथ then आएगा elder to एक अपवाद है कि comparative degree तो हूँ है लेकिन आप अपर को then पसर नहीं है भाई तो अकिला है कि आप बोले नहीं मेरे साथ एक बारात है एक formula आएगा, जागरती शर्मा की पेपसी JS पेपसी को यूज करेंगे जागरती शर्मा की पेपसी अपने साथ कभी देन नहीं लेती है वो हवेशा two लेती है और एक चीज़ और important इससे पहले more भी नहीं आएगा जबकि comparative degree की पैचान ही होती है या तो ER वर्ण हो उसमे या उसमे more का use हो जाज है smaller, taller अभी बात करेंगे आगे आज उसका नहीं है mention और owner के साथ देन आएगा क्योंकि एक कम से कम दो वेक्तियों में होती है लेकि देद्यों वेक्ति भाई कभी नहीं हो सकते दोस्त हो सकते हैं कुछ भी हो सकते हैं या भाई तो नहीं हो सकते हैं क्लियर आज आज का topic एकदम फॉर्थ point दा ओल्डेस्ट प्लस सबसे बड़ा बताने के लिए लेकिं कम से कम तीन वेक्ति एक्लिस थ्री परसन जैसे आप तीन लोग बैठें और मुझे आप में सबसे बड़ा बताना है तो मैं दा ओल्डेस्ट को यूज करूगा इसका बतलब यह बूरे हो गए इसका बतलब यह नहीं नहीं आप दोस्त हैं इसलिए मेलको दा ओल्डेस्ट लाना पड़ेगा और आप भाई है, आप ब्रिदर है, आप कजीर है, आप ब्लड रिलेशन में हैं, तो मैं दा एल्लेस्ट को भी हो गया, उम्र से इसका कोई लेना देना नहीं है, चाहे वो दद-दस साल के 10, 11, 12 साल के बच्चे हैं, लेकि तीरो दोस्त हैं, तो दा ओल्लेस्ट हो गया, वो त हाई है तीरो भाई आया, तो दा एंडस को लेकर आयेगा, और दोस्त आया और पहले से दो दोस्त हैं, तो दा ओल्लिद्ट को लेकर आएगा, क्लियर कहानी, एकड़ में दूबारा पढ़नेगी जरुत पढ़ेगी, अब दूबारा आप किसी भी किताब को हाथ नहीं लगा देखते हैं गुरूर टूटेगा या हमारा गुरू टूटेगा गुरूर एका तो टूटेगा यह बात तो तह है लेकिन किसका वक्त बताएगा फिर चार भाईयों से बिलवाता हुए आपको जो आपने आज से पहले सूरे ना देखे दो तो तो प्ढ़े हुए पड़े होता है अच्छा प्रभाव चोड़ यहां पर क्वेरी पैदा होती है, जो वर्ट नेचर कहते हैं अंतरमुखी प्रवर्थी, अंतरमुखी को कहते हैं इंट्रोवर्ट लेचर, यानि कम बोलने वाला परसन आपका इंट्रोवर्ट कहलाता है, आप ये रोले डाइरेक्ट एक्जाम में लेके जाएगे, ये रोले डाइरेक्ट करेंगे, इन कुश्चंस को उठाकर, इन मेज को इण गया कुश्चंट है, और इँमेज का कुश्चंट है, क्या कि इस प्र मह से से भी एग्जाम गो जीता जा सकता है, ज़एक किताओं से रहे बोलाइगा,ahi को उपिको आद ने नहीं लगाया फिर भी हिट शांदार कर दिया आपको मैंने चार कुश्चन दिये की आई विल ओफर अबलेशन इंटेंपल देन माई मदर बेट्विट गोल्ड और सिल्वारी चीपर यो शुट पर्चेज मॉबाइल तो कटे बोल्ड फिगर राम इस बड़ी द्यू तो माइ हमे आपको उपनल दिकर वाए फहला लिग दिया मैंने लैटर ाई जार डॉसरा में लिख दिया लैटर जा लंड़ ती ऐख क का पाफी यूज कि उसकी आइस जिड़ी में अकर में जा रहा है ओं चौह फोटंध दो इसाप एड़ी घॉस लूरे बाहरी लेकला एक्शाम्य जब यहां रुत्मा दिखाते हुए कुश्चन को लेकर आते हैं ना, तब पता चलता है यह ग्रमर कहां पर परिशान कर सकती है और ग्रमर कहां परिशान करेगी लेटर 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 सो लास्ट, क्या फरец है, क्यों आएगा, कैसे आएगा और क्या डिफरेंस लेते हो आएगा तो देखिए आपने I will offer ablation in temple मैं मंदिर में प्रशाद चड़ाओगी यहां पर temple से पहले दै नहीं आएगा वजह भी बता देता हूँ जब मंदिर मंदिर का काम करेगा तो आर्टिकल को यूज नहीं करना है प्रशाद चड़ाना मंदिर क मंदिर की एक्टिविटी है आप यहां पर गलती से भी दै नहीं लगाएंगे हां मंदिर में किसी का इतजार करने हैं तो दै लगाओ वहां पर बैट की नाष्टा करने हैं कोई कोई जो है और discussion करने है तो दै लगाओ उससे कोई मतलब प्रशाद चड़ाना मंदिर की करम बताना और बाद करम बताना हो तो अभी दे यूस किया आई विल ऑफर अबलेशनी डेमपल मैं बंदे में प्रशाद चड़ाँगा लेटर दे माई मदर अपनी मां के बाद में यानि पहले वो यदी 11 बज़े चड़ाती है तो बैस सवागया था वो सवागया चड़ात जये तो यह आर्टिकल लेती है गोल्ड में कुछ соврем आएगा, मिल्क में कुछely आएगा और एक कौन सुर्ण लेता है वो जनर्रली गोल्ड और मिल्क को उठाता है उन्ज़ाता है उसकी आदत नेचर है कभी एई मिल्क वरवा देता है कभी दा गोल वरवा देता है इसा वो कोशिश करता की कंफिजन Between gold and silver सोने और चादी के बीच में बाद वाली सस्ती है बाद वाली मोले सर, silver को दुबारा लिख दो वो भी काम हो जाएगा ना लेकिन grammar silver को दुबारा लिखने की पर्विशन नहीं देती है इसलिए हम दुबारा silver को दिखाने के लिए दुबारा silver को दिखाने के लिए दुबारा silver को दिखाने के लिए यहाँ पर जो है the letter को यूज़ करेगे यहां पर यदि अभी silver को दुबारा दिखाना है तो the letter आएगा letter से बेले द्यात है उससे बेले नहीं आएगा between gold and silver the letter is cheaper बाद वाली ज्यादा सस्ती है यह comparative degree है जो अब इसके next part में पढ़ेंगे between gold and silver the letter is cheaper सोना और चांदी के बीच में बाद वाली को दिखाने के लिए silver को दिखाने के लिए silver दुबारा नहीं लिख सकते grammar prohibit करती है तो grammar क्या उपाए है तो उसने का एक word देती हूँ एक adjective देती हूँ जिसका नाम है the letter तो यहां पर the letter आएगा और यदि उल्टा गर्दू में between silver and gold the letter is more expensive हो जाएगा यदि मैं दे reverse कर दिया sentence को तो सोना जादा मेंगा है बाद वाला जादा मेंगा है तो the letter is more expensive कहांदी the letter के पास गई कहांदी the letter के पास गई you should purchase the latest mobile आपको एक आधूरिक mobile खरीदना चाहिए एक आधूरिक mobile खरीदना चाहिए अच्छा प्रवाव छोड़ने के लिए the latest mobile खरीदना चाहिए अच्छा प्रवाव छोड़ने के लिए आपको अब तक अन्तेम यानि इसके बाद और भी आ सकता है अब तर अन्तेम the latest mobile खरीदना चाहिए आपको खरीदने के लिए और लास्ट में राम के बाद मैं ने कोई दोस्त नहीं बनाया यह मेरा अन्तीम एक्जाम है इसके बाद मैं एक्जाम नहीं दोगा दिस इस माई लास्ट एक्जाम latest का मतलब है अब तक अन्तीम अपर मोबाइल की दुकान पर गए और भाई साब मोबाइल दीजिए तो उसने कहा कि ये लो मोबाइल, लैटेस्ट मोबाइल है, लैटेस्ट मोबाइल है, ये आपका अब तक अंतिम है, हो सकता है 15 दिन बाद दूसरा आए, तो वो कहारी अलग है, और लास्ट का मतलब होगा सबसे अंतिम, लास्ट का मतलब होगा सबसे अंतिम, लैटेस्ट का मत बाद वाले के लिए और आपका इसे कहते हैं समय का क्रम आप निकासर में CRPC के बाद एविदेंस पढ़ेगी हम तो वी विल रेडिया स्टेरी एविदेंस लेटर दें CRPC दे उल्टा बोल रहे हैं आप CRPC लेटर देंड एविदेंस कुछ भी आप जब समय का क्रम बताएंगे तो LATER आएगा दो वस्तों में बाद वाले का क्रम बताएंगे LAWTR का प्रियोग होगा LATEST का मतलब होगा अब तक अंतिव अब तक अंतिव लेटर न्यूस क्या है LATEST EDITION क्या है LATEST Mobile कोई सा है LATEST CAR कोई सी है LATEST NEWS क्या है अब तक अंतिव लास्ट का मतलब है कहारी खतम उसके बाद ना कोई उस कंपनी ने प्रोडेक्ट ही बंद कर दिया वो लास्ट हो गया तो यह हमारे चार कहली एक साथ फिर जा रही है इसके परोश में रहता है आपका चार भाईयों से मिलने जा रहे हम LATER LATEST LATER इस पहली का भी जान रखना है LATER LATEST और सबसे लास्ट म रहते हैं चारों का डिफेंस पढ़ना है अबे LATER समय का क्रम बताएगा लेटर जो है समय का क्रम बताएगा कोण किसके बाद कोण किसके बाद समय का क्रम बताता है आपके बाद मैं आया मेरे बाद आप आए I have come I have turned up in class letter ने दियो LATER समय का क्रम बताएगा दूसरा करिए LATER लेटर दो वस्तों में केवल दो में तीस तो होती दिये दो वस्तों में दो वस्तों में हमेशा बाद वाली को बताएगा बाद वाली को बताता है दो वस्तों में हमेशा बाद वाली को बताएगा LATER 99 परसेंट इससे कुश्चन आता है 99 परसेंट आता है दोनों में और उन दोनों में कैसे कुश्चन बनता है वो हमारे कुश्चन पेपर बताएगे और तीस आ है हमारा LATERzent का मतलब होगा अब तक UNTIV अब तक UNTIV यानि उसके बाद कोई कानी दीवस्ति है अब तक UNTIV एञ है LATER स्रूरी अब तक UNTIV ठीक है LATER स्मोबाई को जलशा है LATER स्कार कोलसी है LATER स्ग्रμε्श कोलसी है और फूर्ट का मतलब होता है LAST सबसे UNTIV सबसे अंतिम स्टूडेंट कों आया लाश्ट स्टूडेंट सबसे अंतिम कि लेटेस्ट न्यूज्स क्या है लेटेस्ट मोबाइल लेटेस्ट न्यूज्सुस्पार लेटेस्ट आइडिशन दो ऐसे थोड़ी है दो सार कुरानद address बताएगा, तो आप जो है मकान नम्मर थर्ड में गए तो čार भाई मिले थे उसे दोस्ती कर ली elder, eldest, older और oldest, फिर उसके परोस में मकान नम्मर चार में फिर चार भाई मिलते हैं, Saturday सबै का करम बताएगा Sबै का करम बताएगा L.A.W.T.E.R. दो वस्तों में बादवाली का क्रम बताएगा Plot A और B के बीच में बादवाला ज़्यादा बड़ा है Between Plot A and Plot B The letter is bigger The letter is larger The letter is more expensive The letter is cheaper कुछ भी आपकी जो भी उच्छा है बुरा ही हो वो दा लेटर के जरी बताओगे इसमें ओटोमेटिक बादवाला पैदा हो जाएगा Letters केता है अपतागंतिम भाई साब Letters Edition दोना यानि 2,000 चोईस में जो अब तक छपा है वो Edition दोना वो आपको 2,000 22 का Edition पकड़ा रहा है आप नहीं लोगे आप भाई साब पैसे देने Letters का अपता करती है भो सकता है कि जैसे आपने लिया कल एक दूसरा भी आजा तो वो Letters हो जाएगा परसुद और कोई आजा है वो Letters हो जाएगा लेकिन Publish करना ही बंद कर दिया वो ले वाई साब लास्ट एडिशन है इसके बाद इस कंपटी ने कोई किताब Publish नहीं की है कोई किताब नहीं चापी है कोई कार्ड नहीं बनाई है मैंने कोई दोस्त नहीं बनाया है मैंने कोई competition नहीं दिया है This is my last competition अब मेरा सब्सक्राइब लास्ट competition है इसके बाद मेरा competition नहीं दूगा जो भी में प्रॉब्लम है ये जो गई या हो गया मेरा 2-4 साल खराब होने थे हो गए तो this is my last competition इसके बाद मैं कोई competition दियो सबसे अधिम latest news क्या है उसकी क्या क्या मुलते क्रिकेट की latest score क्या है latest क्या है तो latest का मतलब होगा अब तक अधिम और last का मतलब सबसे अधिम बकार नबर 4 को छोड़िए letter गया letter गया latest गया और last गया बकार नबर 5 वे कौण मिलता है देखते है clear आईए बकार नबर 5 वे कौण मिलता है पहले query पैदा करते है फिर बढ़ते हागे कि तरह ब उस query भी मकार नबर 5 खोलें के बाद में पहले उसके खोलने का background बनाएंगे की आता क्या इससे query develop होती है और query develop होके जमान सर आता ना तो दिमार को बहुत सुकुन मिलता है और बहुत processing में जल्दी आते हो आप मैंने लिग दिया I will I will purchase I will purchase खाली जेके छोड़ दी मैंने प्रूट मैं कुछ फल खरीदूगा फ्रूट टू डोनेट डोनेट का वंददान करना सबको आता है और्फनेज और्फनेज का मतलब होता है अनाथ आश्रम और्फनेज अनाथ आश्रम ठीक क्या बढ़ाएगा पहले दिमार्ट में क्वेरी बनाओ क्वेरी का प्लेट्फों बनाओ जो क्वेरी आई की तब और बजाएगा आई विल पर्चेस रूट डोनेट और और्फनेज दूसरा मेने गा आई विल नौट आई विल नौट वाच अली जे गयर मुवी यूटू बजी शैडियोल विल लौट शैडियोल नार कसारे क्म बजी शैडियोल नेक्स्ट आईए I will watch movie due to my busy schedule फिर मैंने लिख दिया Will Will you कुछ से लिख यह I have no words मिरमा तो कुछ रब्दी नहीं है Will you Will you Give me लब पणाने का रिदब ऐसा तोड़ता है Will you give me खाली जेगे pieces of advice यहां पर भी grammar एक ले रही है Will you give me pieces of advice और फोर्थ मैंने लिख दिया Will you see any person and will you see any friend कर दो any friend in मेहमत पेयर मेहमत पेयर का मतलब है विशाल बेला यहां पर मैंने चार परीपेदा की चार आपको दिया की आएगा क्या पहले मैंने बुला I will purchase fruit to donate orphanage अनाथा आश्रम में और मैंने दो वाई दिये दो वर दिये आपको आप पहले में दिया सम और दूसरे में दिया any पहले में दिया सम और दूसरे में दिया any क्यों आएगा कैसे आएगा अभी तुक्का नहीं मारना है अभी ग्रेमर करसेप्ट को इस्ट्रों करना है I will purchase two to donate in orphanage यहाँ पर सम आएगा या नहीं आएगा कहरी अभी सिद्धा है यहाँ पर सम आएगा यहाँ पर जो है यहाँ पर जो है सम आएगा I will not watch movie due to my busy schedule यहाँ पर any आएगा मैंने कोई फिल्म नहीं देखी मेरे busy schedule के कारण यहाँ पर any आएगा देखी होती है तो सम आजाता Will you give me some pieces of advice कुछ advice दोगे क्या मुझे advice से पहले direct sum दी आएगा pieces बहुँआ चड़ूआ advice तो वही रहेगा advice से पहले direct कोई operation नहीं करना है न N आएगा न सम आएगा तो यह advice से पहले direct sum या N लगाना grammar का violation करना है न वो advices होगा उसका भी एक rule लिख देते हैं और will you see any friend in mehmat आपने कोई जो है आपकिसी दोस्त से मिले थे क्या आप मिलोगे क्या क्या कोई आपने दोस्त देखा था ज्या दोस्त से मिलोगे क्या विशाल मिले में आपको दोस्ते rotation लेना है दो का rotation will और sum ने क्या difference है यह चारो sentence आपको सिखा गए छोरी discuss करते हैं पहले practical ground पर आ जाईए पहला क्यों आया sum क्योंकि आपका वाक्य सकारात्मक है आपका वाक्य सकारात्मक है इसलिए आपका sum आया आपका वाक्य सकारात्मक है इसलिए sum आया कि मैं कुछ फर्ल खरीदूगा यह मना करता कि I will load purchase तो क्या आजाता सब की जगे एनी का यूज हो जाता कि I will not purchase any fruit to donate in orphanage या कुछ भी एनी milk, एनी book, एनी friend एनी mobile, etc. I will not watch वाक्य निगेटिव हो गया तो एनी आएगा वाक्य निगेटिव हो गया तो एनी आगया Will you give me some pieces of advice मारक के question वाक्य हो जाहत है वाक के प्रश्व वाक्य होचक है वाक के ईन्टिव है लेकि request है क्या वाक के यह इनी request है तो समझे करेगा और वाक के without request है जननल कोष्य पूँच रहेगी वाकं यह आपने प्री दोस्ट से मिले तो वहाँ पर एनी आएगा यह सब और एनी की कहानी का डिफ्रेंस है वाग के पॉजिटिव है सब लेगा वाग के इंट्रोगेटिव तो है लेकिन रिक्वेस्ट है रिक्वेस्ट है कि सब थोड़ा टाइम दोगे क्या मुझे वाग के में रिक्वेस्ट है तो सम आएगा और वापर आपका एनी आएगा और उसी से आपने रिक्वेस्ट कर ली तो वापर आपका सम आएगा यह सम और एनी का एक बहुत बड़ा डिफ्रेंस एक बार इसको उलपेड देते हैं हम हमारे मैथामेडिकल और mathematical exploration में हमें defense kadar कि इसका प्रियोग सकारात्मक सकारात्मक वाक्य में होगा मैं कुछ किताबे खरीदूगा सकारात्मक वाक्य में होगा इसी का दुश्मन वो कहता नहीं खरीदे के तू तो क्या संपायूस होगा तो आप एनी को बुलाएगे एनी का प्रियोग इसका प्रियोग नकारात्मक वाक्य में होगा सकारात्मक गया नकारात्मक गया लिगेटी वाक्य गया मैं आज मैं किसी दोस्ट से नहीं मिलूगा sorry I will not see any friend इसका प्रियोग completely लिगेटी वाक्य में होगा कि कफ एच्छे कुश्टन बनाते हैं सम और एडी और राइटिंग में भी काम आते हैं और तीसरा मिला सम यदी प्रिश्ण बाचक में हैं वाक्य में रिक्वेस्ट है वाक्य में रिक्वेस्ट है किसी से रिक्वेस्ट है रिक्वेस्ट है और वाक्य प्रिश्ण बाचक है प्रिश्ण वाचक ही होगा, निच्छरेल इसी वात है, वाक्य प्रिश्ण वाचक है, तो आपका एनि सम आएगा, सर मुझे कुछ टाइम दोगे गया, will you give me some time, sorry, today I have no any time, मेरे पास कोई टाइम नहीं आज, मैंने बना कर दिया, मैं एनि को ले जाओगा, और वाक्य में सिर्फ प्रिश्ण है, वाक्य में सिर्फ प्रिश्ण है, तो एनि का प्रियोग होगा, वाट के सिर्फ interrogative है कोई request वगरा नहीं है तो केवल एनी का प्रियोग होगा क्या आपने कोई movie देखी है क्या आप कोई movie देखोगे will you see will you watch any movie no I will not see any movie due to my busy schedule आपने कुछ प्रिशन हल किये क्या have you solved any question मैंने कोई प्रिशन शोल रही किये time भी ने था I will not solve any question हाँ मैंने कुछ कुछ शोल किये I have solved some questions अब यह था मैंने का एक प्रिशन सम आया सम आएगा कि वाल positive sentence में positive sentence में सम आएगा या या request plus interrogative request plus interrogative interrogative sentence है तो आपका इंट्रोगेटिव तो हो सकता हूँ, लेकिन मेरे वाक्य में कभी आपका इंट्रोगेटिव तो हूँ, लेकिन माइनस रिक्वेस्ट, ये मैथमेटिकल एक्सपेशन्स अब मोरैली का इसे बहार नहीं जाना है में, हमें बैस की तरह गरीजी तियार करनी है, सीधा डायरक्ट हिट करेंगे, कोई आपको टेंशन नहीं रटी है, पढ़ नहीं है, रिविजन करना है, कुछ नहीं करना है, डायरक्ट जाके सीधा एक्सपेशन्स अपेर हो जाना काम हो गया, और ये भी जीद है, कि इस पैटर्न के थूँ अभी गेम जीतना है, ये भी जीद है, एक जु ज़गा, ये यस, बिल्कुल कर सकते हैं, जैसा सोचेगे, वैसी वाइप्स क्रियेट होती है, जैसा सोचेगे, वैसी वाइप्स क्रियेट होती है, यदि आपके सांद एक शर्त रख दी जाए, अभी बहुत प्यारी सी, कि हर इसान को 10 लाग रुपे मिलेंगे, वो क्लास र प्रीशन होल बें उतारा जा सकता है, कि आप बिल्कुल उतारा जा सकता है, क्या आप उससे पहले कोपी की जूरुत पढ़ेगी, क्या नहीं पढ़ेगी, लगिए बच्छमन से आपको इसी तरह पाला गया है, कि एक्जाम से पहले रिवीजन, रिवीजन, तो वो आदस सी गई वाइवे एपिश्वल हो गए उससी के कि उसकी मिना मारा पार री पड़ता है आपको श्रक लगा दी जाएगी किताब की हात मन लगाना 10 लाग रूपर और देगे आपको एक्सामठी तुझाइन तो आप तुम्हें किताब की हाथ ही नी लगाना है किताब को touch ही दी करना है इसका प्रियोग सकारात्म वाक्य में होगा वाक्य में रिक्वैस्ट है वाक्य में रिक्वैस्ट है वाक्य में श्रीप्ष्ट नहें एर्डी आएगा मैं थे बैनी लें सम आया दिमाग के पर क्रेट कर लो positive sentence होना चाहिए और यदि इंट्रोगेटिव है तो प्लस रिक्वेस्ट होना चाहिए दिमाग की हार्ड डिस्क में डाल दो वाग के पॉसिटिव होना चाहिए सब के साथ और इंट्रोगेटिव है तो रिक्वेस्ट होना चाहिए दूसरा AD कब आएगा वाक्य निगेटिव होना चाहिए निगेटिव होना चाहिए और यदि इंट्रोगेटिव है तो वहाँ पर आपका जिसे कहते हैं माइनेस रिक्वेस्ट होनी चाहिए ये सम की कहानी दिमागी हार्डिस्क में कर लो जब बतन दबाओगे क्लिक करोगे दोले जब करनी चाहिए Sum और AD ने क्या कहा था? Elder, illness, older और oldest की क्या कहानी है? Letter, dispatch, latest और last की क्या कहानी है? यह सारी तीन कहानिया आपनी जो आज पढ़ी दिमाग की हार्डिस में नालो और कसम उठा लो कसम उठा लो ओध उठा लो कि हम एक कोपी और किताब को टच नहीं करना है और इतना गजब करती है वो अभी मैंने तीरे से त्यार करवाएं अभी तीरे से त्यार करवादी उसको ब्लाइड होते हुए अभी तीरे से त्यार करवादी अभी मैं आपके साब और करके पूछू को एक एक कंटेंट वैसी वैसे बोल दे तो शी इस एल्यूटेबल फोर आस और कुछ भी हो सकता है इसे पहले भी ब्लाइड श्रमा इस सविरा समद्ध एसे बहुत ब्लाइड नेस या कोई बीचीज जीती हुए कभी तीवार नहीं बंती तो सोच है हमारी विश्वरी पाल रखी है कि पहले ऐसे पढ़ेंगे तो उसके बाद रटेंगे अरे को पास अपाई नहीं है वो बि कुछ भी हो सकता है इसने इंस्पिरेशन लेनी चाहिए और मैंने भी काफी कुछ सीखा इन लोगों से बहुत कुछी काफी कुछ नहीं कि everything is possible क्लिए आज के तीरों पॉइंट आजाएए पेपर पर बता है आज का पहला कोश्चन कर लेना हुए फिर कहता हूँ आदर डालो विदाव कोपी और किताब की आदर डवलप कर लीजिए कोपी और किताब की तो देखिए आप पहला कुछन कहता है मैं नेबर इस अबाउट टू डाई मेरा परोसी बढ़ने वाला है देरी चांसेज और इस रीकपरेशन किहलाता है बताएए क्या अंसर आएगा पहले में पहले में लिट्ल यारी नेके बराबर ये कोशन है न ये कोशन है ना इस अबाउट टू डाई मेरा परोसी बढ़ने वाला है आपने पहले ही कह दिया तो देरी इन लिट्ल चांसेज और इस रीकपरेशन उसके ठीक होने हो सकता है उसका ठीक नहीं हो सकता है ऐसका जो है वो ठीक पर कि चांसेज नहीं आएगा तो लिटिल आएगा तो देखिए आप दोक्टर ने कह दिया आप बाइ-बाइ करो क्योंकि आप कुछ भी नहीं है दूसरा आजाएए यू घीव भी शुगर विस्कली टू ब्रूटी फॉर अन्वोईज गैस विस्कली का बतलब तुरंद विस्कली का बतलब तुरंद और ब्रूटी का मतलब चाय बनाना आप यहाँ अन्वोईज गैस का मतलब बिन बुलाई महमान आप यहाँ पर रिक्वेस्ट कर रहे हैं और रिक्वेस्ट कर रहे हैं वो आपका मेशे शुरू होगा may you give me may you give me आपका नहें के बराबर शुगर है little sugar क्या आप मुझे थोड़ी सी शूगर दे सकते हैं बिन मुलाए महमानों के लिए चाय बनाने के लिए तो यहाँ पर में आएगा और आपका लिटल शूगर आएगा आपका ए लिटल क्योंकि आपका रिक्वेस्ट है तो में और इतनी चीडी तो आप भागोगे नहीं कि आपकी चाय बन जाय है और ब्रिस्ति का मतलब जलने से और ब्र्यूटी का मतलब चाय बनाना अन्वोइस गैस का मतलब होता है आपका बिन बुलाए महवान धर पर आईए एच उब्दा राउनी स्टूडेंट्स बेकी के पेंडेमोरियम इजेंपेग क्लास बेके पेंडेमोरियम का मतलब है शोर गुल बचाना पेंडेमोरियम से पहले या नोईस से पहले एए आएगा जेंपेग क्लास का मतलब होता है खचाकच भरी क्लास और राउनी स्टूडेंट्स का मतलब होता है उदरणी चात्र कहनी चली गए इच के पास इच कहता है अपने वाक्य में plural वर्ब नहीं आएगी इसलिए आर गलत हमारे वाक्य में इच आ सकता है हमारे वाक्य में वाज आ सकता है वर्ब अभी नहीं आएगा B और C दोनों अंसर ठीक है लेकिन B अंसर देते हैं प्रिजेट को लेते हुए यहां पर इच आंसर आएगा वाज भी आ सकता था गलत नहीं है A और D गलत आंसर है क्योंकि इच की plural वर्ब से हर आल में हर कंडिशन में कट्टर दुश्मनी हैं तो आंसर नमबर A और आंसर नमबर D absolutely wrong आंसर इच अब दा सिटीजन्स what for robust democracy Robust democracy का मतलब है मजबूत प्रजात तंत करें citizens बहुँ अचन है कोई सोचेगा वर्ब तो citizens के according आएगी ना नहीं आएगी दोस्तों यहां पर इच को अपना मेहमान बनाएए इच के पास जाना है इच कहता है singular वर्ब लेलिया साब singular वर्ब हैस फिर कास्टेड में अटक गए कास्टेड की ED फोर्म नहीं होती है तो A answer गलत B answer गलत यहां पर हैज कास्ट आया और फिर एक और कहाणी अटक गई कि दियर को यूज़ करें गया तो इच क्या कहता है मेरे साथ दियर नहीं आता है तीर वर्ब बिल गए तीर कोश्टन मिल गए इच कहता है सिंगूलर वर्ब आती है कास्ट कहता है मेरे साथ ED नहीं आती है और इच फिर कहता है मेरे साथ दियर नहीं आता है तीर कोश्टन क्रियेट हो गए आपके इच कहता है सिंगूलर वर्ब दियर नहीं आता, कास्ट भी अटक गया आपसे, कास्ट कहता है अपने साथ एड़ी नहीं आती है, तो तीरों पॉल्ट को आप लेते हुए, सी बनाईए, है कास्ट और हिस आएगा, इच एनिमल एड़ वाडर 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 वोर्णीं वाडर स्ट कीन विंटर, प्रतिक जानवर और आपका पक्षी भटक रहा है, वोर्णर कर रहा है काई के लिए, वोर्णस वाडर स्ट साप पानी के लिए, कब सिल्स कीन समबर भाट तप्ती हुई दोपेरी या बहुत इस घरबी के से ही. सिंस चला गया, चीक है, लेकि सिंस तो जाएगा तो आपका रूम अदे नमर चार बे, चीक है, लेकिन अप कहारी अटग गई, किसके पास, इच के पास. । रूम अदे पास बोरप बचार में तो चले गई आप, और एच को लगाते हैं यहां पर हैस बीन आएगा, यह इस दर राइट आंसर, बहुत अच्छा कुष्याद गलत हो ने की संभावना 99.99% यह इस दराइट आएगा इसमें यह आएगा, क्यों आएगा बता है ना क्यों आएगा इच के कारण इच के कारण यह आएगा को से वाला है कि अधर करना है ने इच का सी भी ठीक है कि उसको अंतर ही नहीं है न शीवाद नोट सो एज राणी पन्वावती इन इनिशेट टाइम इनिशेट टाइम का अवल अपना चीज समय शी एडी वोलेटेट अरसेल्फ उसने आत्मदा कर लि और सीने के लिए है टू से वरफेस अपनी इज़त बचाने के लिए है आककोषन नबर सिस आइप इस इमोलेट जो हर करना क्यों से और पाये समानव जो एक का अधिन शुर्चना को तो यहां पर ब्यूटिफुल आएगा शी वा दोट सो ब्यूटिफुल एज राणी पद्वावती वो राणी पद्वावती जित्ती सुन्दर नहीं थी इन इनिशन टाइम नाचीन समय में शी एड इमोलेटेड अरसेल्फ उसने आत्मदा कर दिया था तो सेवर फेस अपनी इज़त बचाने के लिए बहुत राप एन इस फ्रेंड्स बेकीगे रकस बेकीगे रकस शोरगुल बचाना इस जैपक टैवर्ण खचाकज भरी मधुशाला में जैपक बिलकुल भरी हुए है टैवर्ण का मतलब मधुशाला जहां पर बैटके लोग पीर पीते हैं बूस प भरेंगे हमें नहीं बनना है बहुत राप एन इस फ्रेंड्स बेकीगे रकस इस जैपक टैवर्ण दोनों राप और उसके दोस्त जो है रकस करने शोरगुल बचा रहे हैं एक खचाकज भरी मधुशाला में एक बिलकुल जैपक्ट है आपकी टैवर्ण एट में आए राप इस फ्रेंड जैड्स इनफर्ण्ड विस रीद वाटर जैड्स इनफर्ण्ら का मतलब भीशनाग रॉम्ट्म्ट्ली का मतलब तुरांग एक एडवर्ण पहलिं जैडी है एजवर्ण आपसे क्या कहता है मेरे से पहले जो आएगा उसके according वर्ब आएगी बेर से पहले यदि singular आ तो वर्ब कैसी आएगी singular आएगी और बेर से पहले यदि plural आएगी तो वर्ब कैसी आएगी plural आएगी राम singular है क्या यूज करोगे हैज आएगा भी इस ना-right answer कों से 5 वाई है फिनावर यूज करो वसीब का ताला बिल्कुस ही जा रहे हो एक्स्प्लेट कर दो वसीब के ताले को वेट, टूगेधर वेट, एस वेल एस क्या लॉज वेट, क्या लाइक और अलोग वेट इससे पहले एक सब्जेक्ट होगा उसी के अकोडिक वर्माएगी इससे कोई लिड़ा लिड़ा नहीं है ऐसे रोटेट किया गरो नोलेज को यूविल लेश इटो हीब, इसस्टीफ रोल्स एड रेगलेशन लेश इटो किसी को आड़े हातो लेना किसी को खरी खोटी सुनाना, तो उससे डाटोगे, खरी खोटी सुनाओगे इसस्टीफ रोल्स, यदि वो सक्त काइदे कानून को तोड़ेगा, क्या अंसर आएगा, और क्यूं आएगा यहां पर फ्लाउट सांसर आएगा, कौन सी कंडिशन फोलो हो रही है इसकी पॉसिबल कंडिशन फोलो हो रही है, जो आप से कहती है इस वाले वाक़्े में कभी विल नहीं आएगा बोलोगे फ्यूचर लिखोगे प्रिसेंट आगे पीछे लिखने से कन्फ्यूज मत ओज़ी जाना आगे पीछे लिखने से कन्फ्यूज नहीं होना आएगे आपना बविश्य को बिगार रहा हूं यह मेरे पापा शक करते हैं जू टू बैड कंसर्ट बुरी सोबत के कारण बुरी संगत बुरी है कहाड़ी कहाँ जाएगी डाउट के पास डाउट क्या कहता है यदी मेरा वाद क्या पॉसिटिव है तो आने वाला कंजेक्शन एफ और वैदर आएगा तो एफ और वैदर में ढूल लेते हैं एज दा डाइट टांस ऐसे नास्ते वे पेपर को सुल्ट किया गरों इसे नाच दांस कर रहें हो खुशी में खुशी के साथ घि है आगे आए इन्फ्यूज साउट सेक्राबैन तू यज आओ आफ इसकाना साउट से क्रम एदी अच्छे संसकार तुमारे बच्चों का अच्छे संसकार सिखाओ अच्छे संसकार दो अजिंग दो इन्फ्यूस करों उप to your office spring तुमारी ओलादों को तुमारी संतानों को office spring की क्या grammar है इसमें कभी S नहीं आता है और इसको कभी वर्थ चाहिए तो ये plural लेता है, kettle का ही भाई है office spring आगे दे दिया, दे शुट बार दिया, टिंसल करिया, नहीं तो आप उनका उच्वल भविश्य बिकार लेंगे, answer मत देगना यदि should model उदर दे रखा है तो कौन सा conjunction मुलाएगा less बुलाएगा less conjunction दे रखा है तो कौन सा model मुलाएगा should बुलाएगा, answer मत देखा करो, answer देखनेगी आदत छोड़ दो देबाग में उससे लेटे नोलेज गो आप rotation में लोग कि उसकी नोलेज क्या है फिर answer के बाद उत्रो आप this is the right answer I have grabbed the commonious field मैंने उन्दा लंबा चोड़ा खेट हड़प लिया है grab यानी हडपना user प्यानी हडपना seize यानी हडपना commonious field लंबा चोड़ा खेट हो गई गानी खतम they relied on me उन्होंने मुझे पर भरोसा किया था इदर past indefinite है उदर present perfect है बीच में क्या आएगा since यदि left वाला वाक्य present perfect है right वाला past definite है तो क्या आएगा since answer आएगा since इसमें नहीं है छोड़ दो option को छोड़ दोस में ही दी last नहीं आगा last को since आएगा इसमें since आएगा correct कर लेना आगे देखिए you run fast तुम तेजी से वागो fast की क्या grammar कहती है fast की grammar ly नहीं आएगा fast में ly नहीं आएगा जल्दी से वागो to nav ए पिलफरर एक उठाईगीरे को रगी हाथ पकड़ने के लिए पिल फरर उठाईगीरा नहीं रगी हाथ पकड़ना अजे सेंड ने डिगी रेजर वोयर एक गद्दे तालाब के पास में नहीं का मतलब रगी हाथ पकड़ना पिल फररर आपका उठाईगीरा अजे सेंड पास में डिंगी रेजर वो यार गन्दा ताला चीक है यहां पर रन आ गया वर्पी फर्स ट्रोम आ गया यह इसके सामर्थि को बता रहा है यह इसके कैपसिटी को बता रहा है और कैपसिटी बताने वाला वरतमान का कुझ सा बोडल है can I can speak English sorry I can't speak English मैं नहीं बोल सकता मैं बोल सकता हूं फिश can leave with water we can't leave with water for a long time आगे चलिए see the right answer A.D. कपोज कॉप्स एक सडीगली लाश री सेलेक्टेड जबीद खोटकर निकालना अजे सेट ग्रेवियार पासवाले कब्रिस्तान से कप्रिस्तान का दूसरा वर बताओ जल्दी यूज हो चुका है जो सीमेट्री अपने यहां पर जो यूज है वह सीमेट्री तो यह क्या कहता है एडी कपोज कॉप्स री सरक्टेड फ्रों अजे सेंट ग्रेवियार्ड सेंटेस कहता है पैसी भी जाना पड़ेगा क्योंकि ला रहाय देनी हो जिसका इंदी मतलब का चाहिए था उक्रित शुडहर्ज हो एगा पैसिवे शुडह वी आएगा मुझे यहां पर जल्दी आना चाहिए था आयए शुड़ है कपी अर्ली पैस्टेडर्य सब्रों यूर फार डिस्कार्ड यू program is फ्लॉरिज बुबर पलूरि अब मतलब होता है डिखाल देना से किसी को डिखाल डेने के लिए वर्ड लाइगा वर्थमान में जिस मॉडल को यूज किया जाता है वो माइट के साथ वर्फ की फर्स फॉब लेता है में होता तो संभावना बहुत गहरी होती माइट एंडे संभावना हल्की है मेरा एक विचार है कि ऐसा हो सकता है कि तुम्हारे पापा तुमको फ्लोरिस बिद्दिस से निकाल सकते हैं ऐसा मेरी धार्णा है संभावना 20% है माइट को यूज़ करेंगे और संभावना 80% होती तो में को यूज़ करते हैं बना दिमाग से गेम खेलना मैं फिर करता हूँ कोपी किताब को हाथ मत लगाना चाहिए फैल हो जाएं भूम बजूर है क्लियर एकदम क्लियर चलिए बिलते हैं थैक्यू वेरी मच